Hello, welcome back, welcome to Engineers Platform. बहुत दिनों के बाद, है ना, जैसे कि मैं पहले छुट्टियों पे था, उसके बाद लगातार लॉकडाउन का सिलसिला जारी रह रहा है। सो, मैं ऑफिस में नहीं अवेलेबल हूँ। सो व्हाइट बोर्ड पे अभी चीज़ों आप लोग को कंटेंट मैं डिलीवर करने की कोशिश कर रहा हूँ, क्योंकि वाइट डिजिटल बोर्ड जो ऑफिस में है वो लॉकडाउन के कारण बंद है। ओके, सो यहाँ पे मैं बात हो रही है कि क्या प्लानिंग होनी चाहिए इस लॉकडाउन के दौरान, किस तरीके से हम तैयार करें। बहुत सारे बच्चे अभी एडिशनल इसमें ऐड हुए होंगे, जिनके सेमेस्टर कंप्लीट हुए होंगे, बहुत लगातार प्रिपरेशन को कंटिन्यू रखा होगा। सो, किस तरीके से हम तैयार करें, कैसे कैसे सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशन बहुत बेहतर तरीके से किए की जाए। सो, सबसे पहले preparation your exam during lockdown. Lockdown के दौरान किस तरीके से किस सब्जेक्ट को बहुत ज़्यादा फोकस कर लिया जाए जिससे आपके ऑल सिलेबस के अंदर बहुत आसानी मिलने वाली है। सो, सब्जेक्ट्स को अगर फोकस करें तो सर यहाँ पे आपको टेक्निकल देखने को मिलता है। सो, यहाँ पे किन किन एग्जामों की फोकस मैं करता हूँ, specially S S C J E, R R B J E, states के J E. Okay, now technical subjects में अगर बात करें तो सर ब्रांच बढ़ने लगते हैं, इलेक्ट्रिकल, मैकेनिकल एंड सिविल, और नॉन टेक्निकल सबके ऑलमोस्ट कॉमन मिलते हैं। सो नॉन टेक को भी फोकस करना बहुत जरूरी है आज के डेट में। नॉन टेक अगर आपका अच्छा नहीं होता तो एग्जाम नहीं निकलता। जैसे कि मैं हर क्लास के अंदर या जो भी स्ट्रेटजी मैं आप लोगों के लिए प्लान करता हूँ उसमें इन चीज़ों की चर्चा जरूर करता हूँ। ओके, तो अपना अपना ब्रांच वाइज आप यहाँ पे डिस्कस आसानी से कर सकते हो, चाहे आपका मैकेनिकल है, इलेक्ट्रिकल है या सिविल है, किस तरीके से प्रिपरेशन करें। मैं यहाँ पे जरूर, चूंकि मैं एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हूँ, सो मैं यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सिलेबस के अबाउट जरूर चर्चा करूँगा, है ना। यहाँ पे इलेक्ट्रिकल सिलेबस के अबाउट पूरा डिस्कशन करूंगा। लेकिन सबसे पहले नॉन टेक जब तीनों ब्रांच के कॉमन होते हैं, हम उसके लिए कुछ चर्चा करें कि किस तरीके से प्लान करें इस लॉकडाउन में और कहां से और किस तरीके से बेहतर तरीके से हो। सो अबाउट अगर रीजनिंग की बात करें, रीजनिंग आपको प्रिपरेशन करनी चाहिए। एक बार कर लोगे तो ज़्यादा वक्त नहीं लगता इसमें। सो अभी करना चाहो तो आप कर सकते हो या फिर कुछ दिन बाद भी कर सकते हो। रीजनिंग फाइव डे गेम है, इसको किसी भी एग्जाम के लिए अगर पूछा जाता है तो आप इसको बहुत अच्छे से कर सकते हो। सबसे इंपॉर्टेंट और जो होता है सेक्शन, वो आज के डेट में किसी भी एग्जाम के लिए, not only technical section, other भी एग्जाम में अगर आप बैठते हो तो नॉन टेक का रोल बहुत ज़्यादा है। सो, अगर मैं यहाँ पे बोलूँ तो ये बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने लगा है, इंपॉर्टेंट है ना, आज के डेट में बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया हमारा क्या, जीके जीएस सेक्शन। सो जिस तरीके से टेक्निकल में आप बेस को पकड़ के चलते हो, उसी तरीके से आपको नॉन टेक्निकल में जीके जीएस को स्टार्ट करना पड़ेगा और आज के डेट से, है ना। ऐसा नहीं कि बहुत पहले हम स्टार्ट कर रहे हैं, नहीं, आज के डेट से आपको इसको बहुत अच्छा करना पड़ेगा ना। यहाँ पे मैं बात करूँ कि जीके जीएस किस तरीके से करें। देखिए जीके जीएस करने का अपना तरीका है सबका। बहुतों ने तो प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर रखा होगा, लेकिन जिन्होंने नहीं किया है उनके तर, करने का तो वे मैं बताता हूँ। जीके जीएस आपको at least at least daily डेली वाला शेड्यूल में रखना पड़ेगा आपको जीके जीएस को, है ना। जिस तरीके से हम टेक्निकल को बेस बहुत अच्छा करने के लिए टेक्निकल को रेगुलर स्टडी करते हैं, सिमिलरली नॉन टेक सेक्शन में आपको जीके जीएस को बहुत अच्छा करना पड़ेगा। ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है हमारा जीके जीएस। और ये इसकी सबसे बड़ी एडवांटेज, इसकी जो एडवांटेज है, आप इसकी एडवांटेज की अगर बात करो ना, इसकी जो एडवांटेज है ये सबसे बड़ा है क्या, टाइम जो है, टाइम एग्जाम में बिल्कुल कम लेता है और मार्क्स अगर आपको आता है तो ये मार्क्स सबसे ज़्यादा देके जाता है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है यही, क्योंकि हर एग्जाम में टाइम बहुत इंपॉर्टेंट हो गया, टाइम का मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। उस टाइम को अगर बैलेंस कोई कर सकता है तो जीके जीएस, आपके स्कोर को अगर कोई बढ़ा सकता है तो वह है जीके जीएस, क्योंकि टाइम बहुत कम लगना होता है, जीके जीएस में मार्क्स बहुत ज़्यादा आते हैं अगर आपको प्रिपरेशन है इनका अच्छे से। क्योंकि बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स होते हैं, चाहे नॉन टेक दायरा में जाइए या टेक्निकल में, टेक्निकल पेपर आपको नो डाउट टाइम लेगा, लेकिन नॉन टेक पेपर कभी भी टाइम नहीं लेता। रीजनिंग थोड़ा बहुत इसके तुलना में तो ज़्यादा ही टाइम लेगा। सो जीके जीएस को फोकस करना। सर जीके जीएस में कौन-कौन से सब्जेक्ट होते हैं और किस तरीके से पढ़ना होता है, ध्यान रखिएगा। जीके जीएस के लिए स्पेशली आपको साइंस में physics, okay, chemistry, bio, history, अब जीएस की बात करें हिस्ट्री, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स, इतना फोकस भी नहीं भी करें इकोनॉमिक्स में कोई दिक्कत नहीं है, पॉलिटी, जियोग्राफी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि इंजीनियर्स जितने भी होते हैं वो इन सब सब्जेक्ट को नहीं पढ़ते। अगर आप पढ़ोगे एंजॉय करोगे, बेशक इसको बहुत बेहतर तरीके से आप एंजॉय करने वाले हो। सो, ये सब्जेक्ट्स ऐसा है जो टाइम एग्जाम से पहले भी लेगा आपसे, एग्जाम से पहले इसको तैयार करने में बेशक ये टाइम लेगा, लेकिन एग्जाम के दौरान ये सबसे कम टाइम लेके सबसे ज़्यादा आउटकम देने वाला होता है। सो नॉन टेक को बहुत अच्छे से फोकस करना है, इस चीज़ का ध्यान रहे। अब बात आती है सर किस तरीके से करें, इसको करने का तरीका क्या होता है, ध्यान हमेशा हो। जीके जीएस की जब भी बात होगी, एक बार कहीं भी किसी भी टीचर से, Engineers Platform ऐसे आपको प्रोवाइड करता है, Engineers Platform पे अगर आप जाते हैं, Engineers Platform जिस चैनल पे आप ये देख रहे हो, Engineers Platform यूट्यूब चैनल पे अगर जाते हैं, यूट्यूब चैनल पे जाते हैं तो वहाँ पे जीके जीएस हम कंप्लीट फ्री प्रोवाइड कर रहे हैं। आप वहाँ पे जाके जीके जीएस देख सकते हो। टेक्निकल सब्जेक्ट के लिए हम Engineers Platform के ऐप पर अगर आप जाते हैं तो टेक्निकल सब्जेक्ट फुल्ली इलेक्ट्रिकल के, चाहे वो SSCJE हो, RSEB हो, है ना, UPPCLJE हो, इन सारे एग्जाम के हम बहुत बेहतर तरीके से technical as well as non technical paper, paper cover कर रखे हैं। लेकिन फिर भी हमने नॉन टेक का सब्जेक्ट्स आपको free of cost SSCJE oriented पूरा अवेलेबल करा रखा है Engineers Platform के यूट्यूब चैनल पे। ओके, प्लेलिस्ट में आप चेकआउट कर सकते हो। सो, इनको पढ़ने का सर तरीका क्या होता है, अब इसमें बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाना होता अपने को, बहुत ज़्यादा डीप में नहीं जाना होता है। तो क्या करना सर, सिर्फ क्वेश्चंस को रट लिया जाए, ये भी एक बेहतर तरीका नहीं है। सिर्फ क्वेश्चंस को अगर रट लिया जाए तो ये भी एक बेहतर तरीका नहीं है। इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, हमेशा ध्यान रहे इसको एक बार पढ़िए, किसी भी टीचर के पास जो भी आपको अच्छा लगता हो उन टीचर के पास एक बार पढ़िए, स्टडी करिए थ्रू आउट। उसके बाद 10 साल के question SSC JE, SSC CGL, CHSL, RRB, इनके पेपर सिर्फ 10 साल के उठा के एक बार बना जाओ, दो बार बना जाओ। उसके बाद टेस्ट सीरीज देना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, फिर वो दो, आपको पता चल जाएगा क्वेश्चन सब बन रहा है। फिजिक्स में बहुत बेहतर आप नहीं है, लेकिन क्वेश्चन सब बचे बनेगा एग्जाम में पूछने वाला जितने भी आते हैं। सो बहुत इंपॉर्टेंट होता है, स्टार्ट करिए, एक बार हर सब्जेक्ट को पढ़िए। ऐसे आप सिर्फ क्वेश्चंस को अगर रटेंगे, रटा तो जाता है ये, अगर आप चाहोगे तो इससे रट भी ले लोगे और एग्जाम में बन भी जाएगा, लेकिन कहीं अगर कोई भी सेक्शन आपका वीक होता है, ऐसे कंडीशन में आपका कमजोर पड़ने लगता है नॉन टेक। सो किसी भी टीचर से एक बार, चाहे Engineers Platform के यूट्यूब चैनल पर जाइए या फिर कहीं भी आपको लगता है बहुत सारे फ्री ऑफ कॉस्ट चैनल हैं जो नॉन टेक आपको प्रोवाइड करा रहे हैं, बहुत बढ़िया तरीके से प्रोवाइड करा रहे हैं, सो वहाँ पर भी आप जाके कर सकते हैं इन चीज़ों को। सो नॉन टेक सेक्शन के लिए ये दायरा आपको हमेशा पता होना चाहिए। सर नॉन टेक को एक बार पढ़िए। अब सर कौन सा बेस्ट बुक है जो 10 साल के पेपर को बहुत बेहतर तरीके से कराया जा सकता है, करा रहा है। सो हिंदी मीडियम की अगर बा-, मैं बात करूं तो सर हिंदी मीडियम में घटना चक्र की बुक उठाइए, 10 साल का, लास्ट 10 ईयर का, वो बहुत बेहतर आपको देगा प्रिपरेशन के तैयार पॉइंट ऑफ व्यू से। और इंग्लिश मीडियम की बात करें तो एम पांडे की, मनोहर पांडे की एक बुक आती है या फिर मेडिजी की बुक आती है, आप वहां से कर सकते हैं इसकी प्रिपरेशन। क्वेश्चंस लास्ट 10 ईयर का, या और भी किसी पब्लिकेशन का आता हो, किरण पब्लिकेशन का आता हो, है ना, वो भी, अ, शायद निकाल रखा है, तो किरण पब्लिकेशन का भी ले सकते हो, क्योंकि क्वेश्चन तो हर कम वही देगा, जितने भी पब्लिकेशन है क्वेश्चन वही देगा। सो लास्ट 10 ईयर के कौन कौन सा sir, C G L, C H S L, S S C J E, R R B J E, इनके लास्ट 10 ईयर के उठाओगे क्वेश्चन बनाओगे। लेकिन ये काम कब करना है सर, ये काम कब करेंगे, जब एक बार हर सब्जेक्ट को पढ़ लेंगे। कोशिश कीजिएगा एक बार जरूर रीड आउट करिए, तभी क्वेश्चन लगाइए, तब टेस्ट सीरीज में अपन बैठेंगे तो बहुत बेहतर कर सकते हैं। ना बात आ रही है सर कि हमको ये कैसे करना है सर। टेक्निकल, टेक्निकल में स्पेशली आपको इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट की बात करूँ तो इलेक्ट्रिकल में सब्जेक्ट सर कौन कौन से बेहतर है। सर इलेक्ट्रिकल में अगर मैं सब्जेक्ट की बात करूँ, पहले आपको मैं बता दूं फिर चीज़ों की चर्चाएं होंगी। सर इलेक्ट्रिकल में सब्जेक्ट है हमारा circuit, sir machine, power system, measurement, measurement, utilization, utilization of electrical energy, utilization of electrical energy. Next मैं बात करूं सर यहाँ पे बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स, ओके, और थोड़ा सा यहाँ पे पार्ट आ जाता है आपको एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग की, एस्टिमेशन एंड कॉस्टिंग की। सो ये जो सेक्शन है स्पेशली ध्यान रखिएगा, ये जो सेक्शन है ये कंप्लीट है सिलेबस SSC JE, SSC JE का एंड आरआरबी JE में भी यही सिलेबस है। आरआरबी JE के अंदर भी सिलेबस यही है, ध्यान रखें। SSC JE और आरआरबी सब JE में यही सब्जेक्ट पूछे जाते हैं टेक्निकल पॉइंट ऑफ व्यू से। लेकिन सर किसी स्टेट के एग्जाम में, सर स्टेट के एग्जाम में आपको क्या करना पड़ेगा, कुछ और सब्जेक्ट का फोकस करना पड़ेगा। लेकिन ध्यान रहे ये सब्जेक्ट चाहे वो JE हो स्टेट का या फिर सेंट्रल का, ये सब्जेक्ट हमेशा कॉमन होगा। सो, इन पेपर को हमेशा बहुत बेहतर तरीके से करने की आपको ज़रूरत है। ELECTRICAL ENGINEERING की बात करें तो अभी फ्री ऑफ कॉस्ट हमने यूट्यूब पे Engineers Platform पे आप जाओगे तो सर्किट एक सागर है ना, सर्किट एक सागर के नाम से हमने चलाया है, जो बेसिक थॉट्स को बहुत कंप्लीट करेगा आपका। अभी तक 40 लेक्चर से ज़्यादा या 50 लेक्चर आई हो, 50 लेक्चर हो चुका होगा जिसमें हमने थ्योरम तक कंप्लीट किया है। आप लोग जरूर कोशिश करें कि उसको स्टडी करने का, है ना, ताकि वो चीज़ें बहुत अच्छा हो जाए। बाकी पूर्ण कंप्लीट कोर्स के लिए कभी भी ELECTRICAL ENGINEERING की कंप्लीट कोर्स पे जाना है तो Engineers Platform के ऐप को डाउनलोड करिए, Engineers Platform के ऐप को डाउनलोड करिए, वहाँ से बहुत सारी चीज़ें मिल जाएंगी। या फिर आप कॉन्टैक्ट नंबर ले सकते हो 8709631963, इन नंबर पे कॉल करके भी आप वहाँ से चीज़ों का पता लगा सकते हैं रिगार्डिंग आपका कोर्स ELECTRICAL ENGINEERING से कोर्स रिलेटेड। नाउ मैं बात करूँ सर बाकी सब्जेक्ट कौन से रह गए जो आपके स्टेट के एग्जाम में लगातार देखने को मिलता है। तो स्टेट के एग्जाम में आपको देखने के लिए एडिशनल सब्जेक्ट मिलेंगे जो बहुत नीड होता है, जैसे कि आप कह सकते हो sir digital, digital electronics, analogue electronics, okay, analogue electronics, power electronics की जरूरत पड़ेगी, signal and system, signal and system ध्यान रखें। अभी शिव सर आपको सिग्नल एंड सिस्टम यूट्यूब पे, Engineers Platform के यूट्यूब पे फ्री ऑफ कॉस्ट बहुत बेहतर तरीके से करा रहे हैं, तो कोशिश करें, हमेशा कोशिश करें कि इन सब्जेक्ट्स को बढ़िया से कर लें। स्टेट एग्जाम में अगर स्टेट JE की एग्जाम की बात करूं मैं सर, तो UPPCL JE है ना, UPPCL JE या फिर RSEB है ना, बिहार स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड है ना, इनके जो BHPSCL के नाम से आता है, इन सारे सब्जेक्ट जो स्टेट के एग्जाम है JE में, उनमें आपको ये सब सब्जेक्ट पढ़ने को मिलता है। कई बार मटेरियल साइंस है ना, मटेरियल साइंस भी पूछ देता है, ध्यान रखिएगा मटेरियल साइंस। सर कई बार आपको माइक्रो प्रोसेसर भी पूछ देता है, म्यूपी। सर कई बार माइक्रो प्रोसेसर से भी क्वेश्चन, जैसे UPPCL JE के अंदर माइक्रो प्रोसेसर से क्वेश्चन देखने को मिल जाता है। सो उनको भी आपको देखना पड़ेगा, थोड़ा सा ज़्यादा फोकस नहीं करना, पर इतना कर लेना है कि चीज़ें आपसे बन जाए। तो ये सारी चीज़ें मटेरियल साइंस, माइक्रो प्रोसेसर, तो ये कुछ एडिशनल सब्जेक्ट्स हैं। ये भी, ये भी अगर कोर्स रिलेटेड मैं बात करूं तो Engineers Platform के ऐप पे सिर्फ ये अलग से भी सब्जेक्ट है। जिन्होंने SSC JE का कोर्स ले रखा है इस पांच सब्जेक्ट छह सब्जेक्ट का, वो सिर्फ ये सब्जेक्ट छह सब्जेक्ट भी ले सकता है एडिशनल, जिसकी प्रिपरेशन आप अच्छे से कर सकते हो। अलग से कोई भी कोर्स हमारे पास लेने की जरूरत यहाँ पे नहीं है। नाउ मैं बात कर रहा हूँ एक्चुअली सर कि इसकी प्रिपरेशन क्या किया जाए। ध्यान रखिएगा SSC JE का जो पेपर है इसमें डिप्लोमा, यहाँ पे डिप्लोमा प्लस बीटेक दोनों एलिजिबल है, डिप्लोमा प्लस बीटेक दोनों ही एलिजिबल है। अगर दोनों एलिजिबल है तो ये कॉमन ऐसे पेपर है जिसको आप बहुत अच्छे से स्ट्रॉन्ग करिए। बाकी किसी स्टेट के एग्जाम में, जैसे कि अभी RSEB की बात करें, राजस्थान स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड, वहाँ पे जो RSEB का फॉर्म निकला उसमें डिप्लोमा एलिजिबल ही नहीं है, बीटेक एलिजिबल है। लेकिन वही बात मैं करूँ सर UPPCLJE की, उसमें डिप्लोमा ही एलिजिबल है, बीटेक एलिजिबल नहीं है। DMRC की बात करें, अब DMRC के अंदर JE में भी, DMRC के अंदर अब JE में भी क्या कर रखा है, सिर्फ डिप्लोमा को अलाउ किया है, बीटेक को हटा दिया है। जो उसमें असिस्टेंट इंजीनियर की जो पोस्ट आने लगी है उसके लिए बीटेक को एलिजिबल किया गया है। सो अलग अलग स्टेट में कुछ अपने अपने थॉट्स हैं, जैसे बिहार में डिप्लोमा ही एलिजिबल कर दिया, अब बीटेक को हटा देखा है। तो इन सारी चीज़ों के लिए आपको प्रिपरेशन बहुत बेहतर तरीके से करना है। ना सर बेहतर तरीके से कैसे हो, टेक्निकल टेक्निकल बहुत बेहतर तरीके से अगर करना है तो Engineers Platform के ऐप पे नो डाउट आप जाके इनको बहुत बेहतर कर सकते हैं। एक बार आप डेमो लीजिए, वहाँ पे पता चल जाएगा। नो और भी आपको लगता है कि नहीं सर किसी और प्लेटफॉर्म पे हमको बहुत बेहतर मिल रहा है तो वहाँ से करिए। एक टीचर को फॉलो करिए, बहुत बेहतर तरीके से शुरू से एंड तक कॉन्सेप्ट पूरे क्लियर करने की कोशिश कीजिए, आपको बेहतर लगेगा। या फिर Engineers Platform को यूट्यूब यूट्यूब चैनल पे जाइए, आपको बेहतर डेमो क्लास देखने को मिलेगा। सबसे बड़ा एडवांटेज क्या है हमारे कोर्स का, अगर यहाँ पे कोर्स का एडवांटेज की बात करूँ तो सर सबसे बड़ा इस कोर्स का एडवांटेज है, ये जितने भी कोर्स दिख रहे हैं, ये जितने भी कोर्स दिख रहे हैं, इसके सबसे बड़ा एडवांटेज सर हमारे पास एनिमेटेड कोर्स मिलेगा। ओके, एनिमेटेड कोर्स आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, जिससे कि हर एक पिक्चर और वीडियोस के एनालिसिस एनालाइजेशन से ये चीज़ें बहुत बेहतर हो जाती है आपके, है ना। सो, ये इसीलिए मैं फोकस करता हूँ कि आप उस चीज़ को एनालाइज करें, बेशक देखें, हर चीज़ का डेमो वहाँ पे देख सकते हो Engineers Platform के यूट्यूब पे। स्टोर पे जाना है, क्या करना है, ऐप को डाउनलोड करना है। ऐप को डाउनलोड करने के बाद उसमें स्टोर सेक्शन में नीचे देखेगा, स्टोर सेक्शन आपको दिखेगा, नीचे स्टोर देखेगा, है ना, यहाँ पे स्टोर होगा, स्टोर को क्लिक करिए, S S C J E, R S, R R B, U P P C L J E, R E C B, सबके कोर्स कंटेंट वहाँ पे देखने को बेशक मिलेगा, तो वहाँ से आप जा सकते हो। फिर भी इसके रिगार्डिंग कोई भी क्वेरी अगर रह जाता हो, आपको लगता है कि सर ये चीज़ के बारे में अपने को जानकारी चाहिए, हालांकि स्ट्रेटजी हम लगातार आपको डाल रहे होते हैं, हर एग्जाम के स्ट्रेटजी किस तरीके से प्लानिंग करें, कब प्लान करें, कैसे प्लान करें। ध्यान रखिएगा टेक्निकल को बहुत अच्छे से करना है, तो टेक्निकल को बहुत अच्छे से करने के लिए टेक्निकल सब्जेक्ट्स के बेसिक चीज़ों को फोकस करिएगा। इसलिए मैं बोलता हूँ यूट्यूब पे जाइए, सर्किट एक सागर के नाम से हमने ये क्लास लगा रखा है, पचास लेक्चर ही अभी कंप्लीट हुए हैं, जिसमें up to basic concept, circuit theory के बेसिक कॉन्सेप्ट्स और हम एक थ्योरम चैप्टर को उठाए और उसको कंप्लीट किया। अब एसी एनालिसिस चलता ही, लेकिन तब तक लॉकडाउन इधर लग चुका है, लगातार उससे पहले छुट्टियों पे था, उसके बाद लॉकडाउन लग चुका है, जिसके बाद मैं क्लास कंटिन्यू नहीं कर पा रहा हूँ। इसके बाद क्लास कंटिन्यू होगी और लाइव क्लास भी होता है यूट्यूब पे, तो आप वहाँ पे चीज़ों को देख सकते हैं। So this is all about कि इन सब्जेक्ट की प्रिपरेशन करें। अब मैं एक चीज़ और बताऊँ, हमारे जितने भी स्टूडेंट इनरोल है पहले, उनमें जिन्होंने SSC JE का लिया वो बार बार कॉल कर रहे होते हैं, वो उसको अब एडिशनल जो भी आप UPPCL की तैयारी कर रहे हैं या RSEB की कर रहे हैं, वहाँ पे जाने के लिए SSC JE के बाद आपको अलग सब्जेक्ट्स फिर से UPPCL या SSC JE का RSEB का कोर्स नहीं लेना, आप सिर्फ 5 सब्जेक्ट ले सकते हो। अगर इसका पेड ऑलरेडी है सो 5 सब्जेक्ट एडिशनल सब्जेक्ट के नाम से है, नाम वहाँ पे मेंशन होगा ऊपर में, उस सिर्फ पाँच को परचेज करके अपने प्रिपरेशन को कंटिन्यू रख सकते हैं। ओके, फिर भी क्वेरी हो कोई भी, अब नेक्स्ट सब जो वीडियो आएगा वो रहेगा आपका स्ट्रेटजी, क्या स्ट्रेटजी होनी चाहिए SSC JE RRB JE का, है ना। SSC JE और RRB JE आने वाले दिनों में RRB JE के लिए प्रिपेयर होना पड़ेगा बहुत सारा, स्पेशली फॉर बहुत सारे डिप्लोमा स्टूडेंट को, है ना। वो बहुत ज़्यादा प्रिपरेशन आपको करना पड़ेगा, क्योंकि इधर लॉकडाउन के बाद जो आपको टाइम मिलेगा तब तक एक साल बाद आई होप कि RRB JE फिर से आपके सामने होगा, बहुत ज़्यादा पोस्टिंग होती है, उनमें आपको बहुत बेनिफिट देखने को मिलेगा। सो आज के लिए इतना ही। स्ट्रेटजी को हम लेके आएंगे SSC JE की स्ट्रेटजी, जिसमें हम स्पेशली इलेक्ट्रिकल डिपार्टमेंट की चर्चा करने वाले हैं। ओके, आज के लिए इतना ही, गुड बाय।